नमस्ते मेरे दर्शकों, आपका स्वागत है मेरे चैनल the life healer में और मैं हूँ वैशाली शर्मा। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरे चैनल से जुड़ने के लिए और मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। और अभी तो मैंने शॉर्ट वीडियोस बनाई थी तो अभी कुछ समय मिला है तो मैं, मैंने सोचा कि आपके लिए एक फुल वीडियो बनाऊँ। तो ये वीडियो खासकर महिलाओं के लिए है, लेडीज़ के लिए है, लड़कियों के लिए भी, और ख़ासकर ये उस जनरेशन उम्र की लेडीज़ के लिए जो थर्टीज़ पार कर रही हैं, थर्टी प्लस या थर्टी फाइव प्लस हैं। वो इसलिए क्योंकि अब आप लोग अपने लाइफ के उस पड़ाव पर हैं कि आपने काफ़ी कुछ काम कर लिया है और काफ़ी कुछ देख लिया है, एक मतलब अच्छा खासा समय आपने व्यतीत किया है अपने बॉडी में और अपने माइंड में, है ना। और काफ़ी सारे सिचुएशंस भी आपने देखे होंगे, काफ़ी महिलाओं की शादी हो चुकी होगी, काफ़ियों के बच्चे हो चुके होंगे, तो एक बहुत बड़ा आपने बदलाव देखा है ओनली थर्टी थर्टी फाइव तक की उम्र में, जो कि शायद उससे कंपैरिजन में एक मेल की बॉडी और माइंड में शायद इतना हाई लेवल का चेंज नहीं होता होगा। चेंज देखो, बदलाव हर किसी का बॉडी और माइंड गुजरता है, लेकिन जैसे जो एज है थर्टी के और पास तक में, उसमें जो महिलाएँ हैं उनका काफ़ी बड़े लेवल पर बदलाव होता है, है ना। तो अब क्या होता है, अब जब ये सब हो गया तो उसके बाद आपकी बॉडी जो है वो अलग-अलग तरह के सिम्टम्स दिखाने लगती है, परेशानियाँ दिखाने लगती है, ठीक है। अब देखो, एक तो ये होता है कि जो सबसे बड़ा इशू शुरू होता है, आपके जो पीरियड्स हैं वो आपके फ्लक्चुएट होना चालू करते हैं। फ्लक्चुएट मतलब कि ये है कि डेट्स उसकी इधर उधर होती है और पेन्स आपको जो कि मेंस्ट्रुअल साइकिल पेन होते हैं वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं, है ना। पेन और ओवरफ्लो होना या कभी-कभी ऐसे कि लेस में कम में आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल जा रहा है, है ना। तो ये सब क्या है, ये इम्बैलेंस है, ठीक है। मतलब कि एक जो आपकी प्राकृतिक प्रक्रिया है, एक नेचुरल प्रोसेस है, वो बिल्कुल सही नेचुरल तरीके से नहीं हो पा रहा, नियंत्रण में नहीं हो पा रहा, बैलेंस में। अब वो क्या है, कभी ज़्यादा कभी कम, है ना, एक नेचुरल प्रोसेस में एक गड़बड़ी आने लगी है। और इसके साथ साथ क्या होता है, अब आ, सबसे ज़्यादा बैक पेन में बहुत शिकायतें आती हैं लेडीज़ की कि बैक पेन बहुत होता है। और एक और बात कि बैक पेन, और ये देखिए फॉर एग्ज़ाम्पल, ये मैंने छोटा सा ही आपका डायग्राम बनाया है कि मान लीजिए ये अगर आपकी बॉडी है, ये मैंने बैक साइड से दिखाने के लिए इसलिए इसकी चोटी भी बनाई है। तो ये जो दो पॉइंट्स हैं, आप मैं क्लोजली दिखाऊं, ये जो दो पॉइंट्स है, ये तो पहला वाला जो पॉइंट है ये आपका बैक पेन दिखाता है कि इधर इधर आपको बहुत दर्द होता होगा बैक साइड में, है ना। और ये जो बिल्कुल नीचे वाला पोर्शन है जहाँ मतलब बैठने का जो आपका बिल्कुल बेस होता है, यहाँ पे आपको बहुत दर्द चालू हो जाता है और इवन बहुत कॉन्स्टिपेशन भी शायद आप लोगों को होता होगा, है ना, कॉन्स्टिपेशन या ब्लॉटिंग। मतलब कि इसको सीधे शब्दों में अगर बताएं तो आपको जो आ, कहते हैं एक्सक्रीट करने में या सवेरे लैट्रिन जाने में, वॉशरूम जाने में आपको दिक्कत होती होगी या बहुत ही ज़्यादा इचिंग होती होगी या जलन मचती होगी, ठीक है। तो अब ये देखिए, ये जो नीचे वाला पोर्शन है ये हर ह्यूमन बॉडी में इसको आ, कहते हैं मूलाधार, रूट चक्र इंग्लिश में, और हिंदी में कहते हैं मूलाधार चक्र। तो ये जो सबसे नीचे वाला इधर एनर्जी चक्र आपका स्टोर होता है, ये एनर्जी सेंटर होता है, ठीक है। अब इसका नाम मूलाधार है, रूट है, तो that means ये रिप्रेजेंट करता है मूलाधार, मतलब कि आपके जीवन का मूलाधार कौन है भाई, आप खुद हो ना पहले। जब आप होगे तभी आप काम कर पाओगे, तभी आपके रिश्ते होंगे, तभी आपके बच्चे होंगे, तभी आपका करियर होगा, ठीक है। तो आपके लाइफ का मेन एपिसेंटर आप खुद हो गए, that means आपकी बॉडी हो गई, है ना। तो इस ये जो मूलाधार है, अब अगर आपको इसमें दिक्कतें आ रही हैं ये दो पार्ट में, लेडीज़ के साथ ये दो जगह ज़्यादा ही प्रॉब्लम आती है, है ना। तो अब क्या है और ये क्यों है, ये समझना होगा आपको, है ना। अभी तो ये सिर्फ आपको लोकेशन बताया है कि भाई यहाँ आ रही है दिक्कत, ऐसी ऐसी दिक्कत आ रही है। अब भाई यहाँ पे क्यों आ रही है, तो एक तो देखो ये है कि आप जितना हो सके कोशिश करें कि डॉक्टर्स की निगरानी में रहें, गायन गायनेक वगैरह से आप लोग अच्छे से ट्रीटमेंट एंड प्रॉपर ऑइंटमेंट और मेडिसिन लीजिए, ठीक है, वो हो गया। लेकिन अगर इसका एक बेसिक जो लाइफस्टाइल से रिलेटेड बात बताई जाए तो इसमें क्या होता है, जो लेडीज़ होती हैं, महिलाएं हैं, आप क्या करते हो, आप अपने जीवन का मूलाधार हर कोई जो लेडी है वो दूसरों को बनाते हैं, है ना। मतलब कि जैसे कि आपका परिवार हो गया, आपका आजकल तो करियर भी इतना इम्पोर्टेंट है, है ना, करियर, लाइफ, बच्चे, परिवार और बहुत सारी ढेरों चीज़ें होती हैं। तो अब क्या है, ये जो आपका सेंटर है इसमें इकट्ठा हो जाता है फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा और मतलब चिड़चिड़ापन, गुस्सा, ठीक है, ये आपकी भावनाएं स्टोर हो गई। अब समझिए कि ये फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा, एंगर और ये सब मतलब जो भी ऐसी बहुत ही ज़्यादा कहते हैं ना, जो जो आपकी डिस्टर्बेंस क्रिएट करें, डिस्टर्बेंस क्रिएट करें, ऐसी भावनाएं आपके अंदर स्टोर क्यों हो गई, है ना। ये जो आपको परेशानी दे रही है आपके शरीर में क्यों स्टोर हो गई, देखिए इसका रीज़न ये है क्योंकि आप इतने समय काम करते रहे करते रहे, अपनी लाइफ मैनेज करते रहे, कुछ भाई कभी कुछ इंपॉर्टेंट आ गया, कभी कुछ इंपॉर्टेंट आ गया, कभी किसी चीज़ को देखना पड़ा, कभी किसी चीज़ को देखना पड़ा। उसकी वजह से क्या हुआ, आपके जीवन में जो आप थे मेन, आपने उसका ध्यान नहीं दिया, है ना। अब इस लाइफ के इस पॉइंट पे ये डिपेंड करता है कि आपने अपने साथ कैसा बर्ताव किया, वैसा आपकी जो बॉडी है आपको साइन देगी, है ना। वैसे आपकी बॉडी आपको इशारा देगी कि आपने अपना कितना ध्यान रखा, आपने अपने आप के साथ कैसा ट्रीटमेंट किया, आपने अपना, अपने आप को कितनी इम्पोर्टेंस दी या अपनी हेल्थ को कितनी इम्पोर्टेंस दी या अपने आप को कितना आपने रेस्ट दिया या कितना आपने अपने आप को ठंडा, ठंडे दिमाग से आराम दिया या कितना प्यार किया, ठीक है। जो कि देखो मोस्टली केसेस में नहीं होता है, क्योंकि एक तो पहली बात यह है कि महिलाएँ भाई, जैसे हमारा देश है भारत, यहाँ तो वैसे भी महिलाओं ज़्यादा ही दूसरों को इम्पोर्टेंस देती है मैक्सिमम ऑफ द टाइम में, है ना। और उसके बाद भी बाद भी अगर आपको कभी भी लाइफ में कभी बुखार या खांसी ज़ुकाम होता है या आपको मन में कुछ विचलित होते हो या कभी आपको लगता है कि नहीं मुझे ये काम नहीं करना यार, बड़ा आलस आ रहा है, तो उस पॉइंट पे अक्सर करके महिलाएँ क्या करती हैं, अपना खुद का कंफर्ट छोड़ के, अपना आलस छोड़कर, अपनी परेशानी छोड़कर, या अपने कभी-कभी ये भी होता है आप बाहर जाते हो शॉपिंग करने का मन करता होगा कि आप अपने लिए कुछ ले लें, पर आप क्या करते हो उसकी जगह अपने बच्चों के लिए शॉपिंग करते हो या अपने घर वालों के लिए करते हो या घर की कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो आपको लगता है कि भाई यहाँ ये ज़्यादा लेना ज़रूरी है बजाय आपकी खुद की चीज़ों के, है ना। ये हो गई आपकी लाइफस्टाइल एंड माइंडसेट। तो अब क्या है, ये करते करते अब आप इस पॉइंट पे पहुंच गए तो ये रीज़न से आपके अंदर क्या स्टोर हो गया है, एक फ्रस्ट्रेशन, ठीक है। अब ऐसा नहीं, अब आप कहोगे कि नहीं हम तो ऐसे इंसान हैं नहीं जो छोटी-छोटी बात पे गुस्सा हो जाए या फ्रस्ट्रेट हो जाए या ये सोचे कि मेरे लिए नहीं, आप ऐसे नहीं हैं भाई, आप तो अच्छे, हर कोई अच्छा ही करना चाहता है और अगर कोई करता है अपने घर, घर वालों के लिए दिल से ही करता है। लेकिन क्या है, आप समझिए कि जब चीज़ें सालों साल तक रिपीट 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 होती रहें तो वो बहुत इकट्ठा हो जाती है, है ना। अब फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप कोई देखो, आपके घर के बगल में अगर आप, आपका घर है, ठीक है, आपका घर है, डेली धूल आती है उसमें, कचरा आता है, है ना। अब आप देखो डेली डस्टिंग करते होगे, डेली झाड़ पोछ करते होगे, अब आप एक दिन नहीं करोगे तो चल जाएगा, है ना, कि भाई किसको पता चलना है। अब आप दो दिन नहीं कर रहे, तीन दिन नहीं कर रहे, महीना भर नहीं कर रहे, साल भर नहीं करोगे, दो तीन साल नहीं करोगे तो सोचो कितनी धूल जम जाएगी, कितने मकड़ी के जाले लग जाएँगे, कितना गंदा हो जाएगा घर, है ना। ऐसी आप अपनी बॉडी को समझिए, आपकी बॉडी है, आपको लग रहा है कि नहीं भाई मैं तो ऐसे, पर आप क्या कर रहे हो, ये सब छोटी थोड़ा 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 करके आपके अंदर इतना सारा फ्रस्ट्रेशन इकट्ठा हो रहा है सालों का, है ना, इतना सारा दुख दर्द, है ना, और उसके साथ साथ क्या है, शिकायतें, शिकायत, क्योंकि आप लोग कभी शिकायत करते ही नहीं, क्योंकि आपको लगता है इतनी छोटी छोटी बात पे क्या शिकायत करना। फिर जो लड़कियों की शादी हो जाती है वो अक्सर सोचती हैं कि अरे, क्योंकि देखो अब आप दूसरे फैमिली में जाते हो तो वहाँ आपको मिक्सअप होने में थोड़ा कठिन होता है, डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि भाई वो अलग तरीके का सोचते हैं, आप अलग तरह से सोचते हो। अब क्या होता है, पर आपका मन करता है कि आप अपनी दिल की बात बोलें या रो लें, पर अक्सर करके लड़कियाँ अपने किसी से बोलती नहीं है क्योंकि उनको लगता है कि भाई पेरेंट्स भी परेशान हो जाएँगे, है ना। तो काफ़ी कुछ बातें आप दबा ले, तब तो आप दबा लिए, कोई कुछ नहीं हुआ, लेकिन सालों बाद क्या होती है, आपकी जो बॉडी है ना वो थकने लगती है, क्योंकि आपकी बॉडी में वो सब चीज़ें स्टोर हो रही है, है ना। तो क्या होता है, अब क्या हो गया आपकी बॉडी, अब जब तक तो आप चलते रहे चलते रहे, अरे ठीक है जाने दो जाने दो जाने दो, लेकिन अब क्या है, आपकी बॉडी वो आपको साइन दिखा रही है, आपको ऐसे कॉन्स्टिपेशन होना, बैक पेन होना ना, कमर में दर्द होना, या जैसे जो ये लोअर पॉइंट है आपका यहाँ दर्द होना, चिड़चिड़ापन होना, बैठने में दिक्कत होना, चलने में दिक्कत होना, और जो घुटने का दर्द होता है, पैरों में स्वेलिंग होती है, पैरों में जो सूजन आ जाती है, वो सब चीज़ें भी यही सब का कारण है बेसिकली, है ना। वैसे तो एक साइंस ही है कि आप मेडिसिन वगैरह लेते रहोगे, कंटिन्यू करते रहोगे, तो वो चीज़ें आपकी वो आपको तसल्ली दे देती है, पर लेकिन ये है कि ये आपका एक लाइफस्टाइल भी होता है। अब इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, तो इसके लिए देखो पहली तो बात ये है कि आपको अपने आप को थोड़ा सा टाइम देना होगा। टाइम मतलब कि अपने माइंड में अपने आप को तसल्ली देना शुरू करो, और ये सब कुछ कोशिश होती है वन वे थिंकिंग की वजह से, मतलब कि एक तरीके की ही सोच पर चलते रहना। हम्म, अब देखो पहली बात तो क्या है कि कोशिश करो कि अपने आप को थोड़ा रेस्ट भी दो, ठीक है। तो चौबीस घंटे होते हैं पूरे दिन में, चौबीस घंटे में आप काम करते हो, सब कुछ संभालते हो, ठीक है, पर इसके साथ साथ आपको अपना ध्यान भी रखना है, है ना। आपको क्या करना है, आपको भाई आराम से रेस्ट करो, और जब रेस्ट करो, जब रेस्ट करो तो किसी चीज़ के बारे में नहीं सोचो, है ना। और जब रेस्ट कर रहे हो तो आराम से सोच, सो, रेस्ट करो। उसके बाद क्या करना है आपको, आप कोशिश करिए कि थोड़ा-थोड़ा आप योगा भी करें। योगा करना इम्पॉर्टेंट होता है, और योगा के कुछ ऐसे सिंपल पोजेज हैं जो कि स्पेशली फीमेल्स के लिए होते हैं, जो कि उनके मेंस्ट्रुअल साइकिल में और ओवरीज़ को हेल्दी रखने में हेल्प करते हैं। मतलब कि मासिक चक्र और जो आपकी ओवरीज़ होती हैं उसको हेल्दी रखने में हेल्प करते हैं आपकी योगा एक्सरसाइजेस, खासकर एक जो बटरफ्लाई योगा है, अगर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। जो बटरफ्लाई योगा है बहुत ही ईजी होती है, वो फीमेल्स को ज़रूर करनी चाहिए, है ना। और इसके बाद आपको ये कोशिश करना है कि आप जो थॉट्स हैं, थॉट्स में आप पॉजिटिव रहिए। और जैसे कि पहली बात तो ये है कि मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो बनाई थी कि स्पिरिचुअलिटी कैसे आपको हेल्प कर सकती है, इवन आपकी हेल्थ भी ठीक हो सकती है अगर आप अपने जो दिल में दबी हुई बातें हैं, शिकायतें हैं, वो अगर आप किसी से नहीं कर सकते या आप थेरेपी के पास हर कोई नहीं जा सकता है ना, कोई इतना प्रिविलेज नहीं है कि हज़ारों लाखों थेरेपी में खर्च कर दे, है ना। तो इसलिए क्या है, जो आप भगवान हैं, भगवान को मानते हैं आप, तो आपकी जितनी भी शिकायतें होती हैं, जितना भी आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन भरा है, अपने हस्बैंड को लेके, अपने बच्चों को लेकर, अपने पेरेंट्स को लेकर, फैमिली को लेकर, अपने बॉस को लेकर, काम में, फ्रेंड्स में, या किसी को भी लेकर, है ना, तो वो सब आप भगवान से बोलना चालू करिए, भगवान से जिनको भी आप मानते हैं, है ना। तो जब आप ये किसी हायर पावर को मान के अपने अपने जीवन का मूलाधार बना के, मतलब सामने भगवान है, मान लो ये भगवान है, अब भगवान के सामने अगर आप खड़े होकर अपनी सारी शिकायतें बोलेंगे तो उससे क्या होगा, आपके जो अंदर की ये जो स्टोर जो मैं अभी बता रही थी ना कि ये जो आपके यहाँ पे फ्रस्ट्रेशन और स्टोर हो गए हैं, ये यहाँ से निकल के रिलीज़ हो जाएंगे। मतलब कि ये देखिए, मैं आपको बताती हूँ कैसे। ये यहाँ जब आप बोलेंगे तो ये देखिए, जब आप बोलेंगे तो इस तरह से ये जो एनर्जी यहाँ पे फंसी है, स्टोर है, ये एनर्जी यहाँ से ऊपर जाकर बाहर रिलीज़ हो जाएगी, ठीक है। अब हर कोई ये भगवान, हर कोई थेरेपी में नहीं जा सकता, हर किसी के पास अच्छे दोस्त नहीं है और दोस्तों से भी आप सारी बातें नहीं बोल सकते, है ना। हर कोई कोशिश करता है, हर किसी की प्राइवेट लाइफ होती है, प्राइवेसी होती है, आप सारी बातें अपने दोस्तों को नहीं बताओगे ऑब्वियसली, एक लिमिट तक ही बात बताओगे, है ना। अब लेकिन जब आपने किसी एक चीज़ को अपने जीवन का मूलाधार बना लिया, मेन फोकस बना लिया, मान लो कि भाई ये भगवान है, ये फोकस है, अब इन पर ये मेरे लाइफ का फोकस है, अब अगर मैं अपने अंदर की फ्रस्ट्रेशन या कोई भी शिकायतें हैं, गुस्सा है, अगर वो मैं यहाँ इस निकालती हूँ तो ये क्या है, ये जो एनर्जी आपकी यहाँ स्टोर हो रही है, ब्लॉक हो रही है, ये एनर्जी यहाँ से मूव होके रिलीज़ हो जाएगी, है ना। तो इससे क्या होगा, जो आप क्या है, आगे की बीमारियों से बच सकते हैं आप, फ्रस्ट्रेशन से बच सकते हैं, और जो एलर्जीज़ होती हैं या इन्फेक्शंस होते हैं उससे बच सकते हैं। और ऐसी कई बहुत सारी इश्यूज़ इकट्ठा हो जाते हैं हो जाते हैं हमारे शरीर में, क्योंकि हम कभी अपने दिल की बात एक्सप्रेस ही नहीं कर पाते। इस वजह से क्या है, ढेरों बीमारियां और परेशानियां होने लगती हैं।
तो आप कोशिश करिए कि ये चीज़ ज़रूर करें कि अंदर, और देखिए यहाँ पे फ्रस्ट्रेशन मतलब हर छोटी छोटी बात का कोई भी, चाहे वो साड़ी से रिलेटेड हो, चाहे छोटी छोटी लड़ाइयाँ भी हो, जो भी हो, आपको कोशिश करनी है आप हर अनफिल्टर्ड अनफिल्टर्ड बिल्कुल ऑनेस्ट मतलब कि कोई पर्दा ना हो भगवान से आपका, और कोई ऐसा ना रहे आपको कि कोई बात आप झूठ बोलो, बिल्कुल सच्चाई बोलो भगवान से, ऑनेस्ट मतलब ईमानदारी से बोलो। तो अब क्या होगा, वो बातें जो आप शायद आपके अंदर दबी पड़ी हैं, मे बी कुछ ऐसी बातें होंगी जो शायद आपको अपने हस्बैंड को बोलने से भी आपको ऐसा लगता होगा कि भाई ये बुरा मान जाएंगे या इनकी फैमिली बुरा मान जाएगी या इनको दुख होगा, तो वो सारी बातें आप भगवान को बोल सकते हो, है ना। जब आप भगवान को बोलेंगे तो वो क्या है, आपकी एनर्जी फ्लो है एक तरीके से, है ना। आपके अंदर जो आपके हार्ट में दबी हुई बातें हैं, आपकी बॉडी में दबी हुई बातें हैं, आपकी बैक में जो बैक होती है इधर, अ, मैंने पहले भी एक अपने चैनल पे वीडियो बनाई थी, ये जो बैक है, ये जो सेकंड पॉइंट दिख रहा है ना आपको, ये आपका होता है सेक्रल चक्र। ये आपका होता है सेक्रल चक्र, मतलब कि स्वाधिष्ठान चक्र, मतलब कि वो वाला चक्र, वो वाला पॉइंट जहाँ आपकी फीलिंग्स स्टोर होती हैं, है ना। अब देखो भाई, ये कॉमन सेंस वाली बात है, एक इंसान अपनी सारी फीलिंग्स कैसे किसी को बता पाएगा, है ना। मतलब कि आप जाने क्या-क्या फील करते हो, क्या-क्या सोचते हो, है ना। और ये पॉसिबल भी नहीं है कि आपकी सारी फीलिंग्स भाई सामने वाला एक्सेप्ट करे या सुने ही, है ना। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि कुछ-कुछ इंसान को ऐसा भी फील होता है कि शायद आपके पार्टनर को या मम्मी पापा को या फ्रेंड्स को बुरा भी लग सकता है, पर लेकिन आपके अंदर वो चिड़चिड़ापन है, गुस्सा है, आप गुस्सा नहीं दिखा सकते हो किसी भी रीज़न से, पर वो चीज़ अगर आप अंदर अपने स्टोर करके रखोगे तो वो आपकी, वो इकट्ठा होते होते बीमारी बन जाएगी। तो अब उस चीज़ को कहीं तो आपको प्रोसेस करना पड़ेगा, कहीं तो आपको उस चीज़ को रिलीज़ करना होगा ताकि आपकी बॉडी हल्की रहे, है ना। तो इसलिए हमारे भगवान जो हैं, ईश्वर हैं, जो आप ऊपर हायर बीइंग हैं, शक्ति है, उनको माना जाता है, ताकि आप अपने अंदर की जो भी ये भावनाएं हैं, बातें हैं, वो उनको दे सकें, भगवान को दे सकें। कहते हैं ना, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, है ना। तो बताओ यार, ये जो दुनिया है इसमें जो हमको दुख मिल रहा है, फ्रस्ट्रेशन मिल रहा है, या धोखा है, या धोखे के साथ साथ या डिसअपॉइंटमेंट है। डिसअपॉइंटमेंट मतलब कि भाई निराशा है कि भाई आपकी छोटी-छोटी इच्छाएं भी पूरी अगर नहीं हो रही है, जो कि खासकर महिलाओं के साथ होता है।
तो वो सब जो अब आपको ये जो निराशा मिल रही है, ये भी तो भगवान का दिया हुआ है। तो तेरा तुझको अर्पण जो भगवान से मिल रहा है वो भगवान को ही दे दो, भगवान को ही बोलकर रिलीज़ कर दो और आपको लगेगा कि आप कितना हल्का महसूस करते हैं। और अगर आप ये कंटिन्यूएशन में करते रहे करते रहे तो आपको खुद महसूस होगा कि आपकी जो हेल्थ है वो कितनी ठीक हो रही है। और इवन जो आपकी जो कहते हैं ना, जो बॉडी वेट होता है, जो कभी-कभी क्या होता है, जो महिलाएँ होती हैं इस एज में आके उनकी बॉडी वेट भी किसी की का बहुत कम हो जाता है, एकदम पतले हो जाते हैं, और किसी का बॉडी वेट बहुत बढ़ जाता है, एकदम से आपका वज़न बढ़ जाता है ना। तो अगर आप ये करते हैं तो आपका बॉडी वेट भी आपको पता है आपकी उम्र और हाइट के हिसाब से बराबर आने लगेगा, थोड़ा ऐसा ही अंतर रहेगा, है ना। तो ये फ़ायदे हैं स्पिरिचुअलिटी के, ये फ़ायदे हैं भगवान को मानने के, ये फ़ायदे हैं कि एक भगवान को मानकर अपनी उनसे कनेक्ट करने के, भावनाओं से कनेक्ट करने में, है ना। हम लोगों को क्या कहा जाता है, भगवान तो भाव के भूखे हैं। भाव मतलब आपकी फीलिंग्स, आपकी भावनाओं के भूखे हैं ना। जो भी आप, अगर आप कहते हैं भगवान को आप कितना भी धन दौलत और संपत्ति चढ़ा दो, कितनी भी बड़े-बड़े वो दान दे दो, लेकिन भगवान को सबसे अच्छा लगता है आपकी भावनाएँ। भावनाएँ मतलब आपकी फीलिंग्स जो ऑनेस्ट हो, चाहे वो आपका दुख हो चाहे आपका सुख हो, पर अगर आप अपनी फीलिंग्स भगवान से कनेक्ट कर रहे हैं तो वो भगवान के लिए सबसे बड़ी आराधना होती है, सबसे बड़ी पूजा होती है, है ना। और ये तो हो गया एक स्पिरिचुअलिटी की बात। और साइंस के हिसाब से भी देखें तो भाई आपको एक तरीके से रिलीज फील होता है, और उससे क्या होता है, उससे आपकी मेंटल हेल्थ भी अच्छी रहती है ना। ऑब्वियसली यार, जब आपके अंदर फ्रस्ट्रेशन नहीं होगा, गुस्सा नहीं होगा, जब आपके अंदर शिकायतें आप भरोगे नहीं अपने मन में, अपने शरीर में, तो आपकी मेंटल हेल्थ भी अच्छी रहेगी, है ना। क्योंकि आप भाई मस्त मौला हो भाई, अरे ठीक है छोटी मोटी फ्रस्ट्रेशन चलती रहती है, जितना गुस्सा है भगवान पर निकाल दो, है ना, जितना फ्रस्ट्रेशन है भगवान पर निकाल दो, है ना। और इसके साथ साथ अपना सुख भी उनके साथ शेयर करो, जो आपको अच्छा लगा है, जो आपकी लाइफ में कुछ अच्छा हुआ है, तो वो भी भगवान से शेयर करो। तो ये क्या है, ये इस ये सब एक ज़रिया है आपको हेल्दी रखने के लिए, आपकी फिज़िकल हेल्थ को भी और आपकी मेंटल हेल्थ को भी अच्छा रखने के लिए, है ना। और जब आप इस स्टेट में रहते हैं, जब आप इतने एक अच्छे मेंटल स्टेट में रहते हैं और अच्छे फिज़िकल स्टेट में रहते हैं, तो इससे क्या होता है, इससे एक तो आप काम अच्छे से कर पाओगे, है ना। अब आपका जब शरीर में इतनी थकान नहीं होगी, बीमारियाँ नहीं होगी, तो आप काम अच्छे से कर पाओगे, दिल से कर पाओगे, परफेक्शन से कर पाओगे, है ना। और दूसरी बात ये है कि आप क्लियरली सोच पाओगे, है ना, कि मेरे लिए क्या इम्पोर्टेंट है, क्या इम्पोर्टेंट नहीं है। दूसरी बात, अब आप डिसीजन बिल्कुल क्लैरिटी के साथ ले पाओगे, है ना। डिसीजन क्लैरिटी के साथ और बिल्कुल सही डिसीजन जो कि आप जिसके प्रोज एंड कॉन्स समझ के ले सको। प्रोज एंड कॉन्स मतलब कि भाई अगर ये आप निर्णय ले रहे हैं तो इसका क्या फ़ायदा हो सकता है, क्या नुकसान हो सकता है, है ना? और मेरे साथ साथ मेरे अपनों का क्या फ़ायदा हो सकता है, मेरे अपनों का क्या नुकसान हो सकता है, है ना? तो जब आप इस, इस तरह से आप अपने आप को हल्का रखेंगे, भावनात्मक रूप से आप अपने आप को हल्का रखेंगे और अपने माइंड को हल्का रखेंगे, तो क्या होता है, आपकी लाइफ का हर एरिया, हर एरिया आपका साफ होने लगता है, हर एरिया आपका बैलेंस होने लगता है, हर एरिया आपका सुंदर होने लगता है, हर एरिया में आप सही निर्णय ले पाते हो, है ना। और ये क्या छोटे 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 करके आप उस चीज़ को आप देखेंगे कि सालों बाद आपकी लाइफ कितनी बेहतर हो सकती है, है ना, बजाय इसके कि आप वही सारी जो गुस्सा फ्रस्ट्रेशन अपने अंदर भर के चलो, है ना। तो ये दो तरीके की लाइफस्टाइल है कि या तो आप अपने भाई सारी फ्रस्ट्रेशन और गुस्सा अपने अंदर लेकर चलते रहो और अपने आप को मानसिक तौर पर भी बीमार कर लो, शारीरिक तौर पर भी। और दूसरा ऑप्शन ये है कि आप अपने आप को भगवान से जोड़िए, अपनी भावनाओं को भगवान से जोड़िए, अपनी फीलिंग्स को भगवान से जोड़िए और हेल्दी रहिए, मस्त रहिए, सुरक्षित रहिए, है ना। और क्या है, देखो हेल्थ तो एक ही है, बुढ़ापा तो हर किसी को आना है, हेल्थ तो कहीं ना कहीं ख़राब होगी, आपको बीमारियाँ तो कहीं ना कहीं एक उम्र बाद लगेंगी, परेशानियाँ और डिफेक्ट तो आएंगे शरीर में, लेकिन हमको कोशिश करना है कि हम खुद को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी रख सकें, ज़्यादा से ज़्यादा मस्त रख सकें, खुश रह सकें, और ताकि हम अपने लाइफ में सही डिसीजन ले सकें, ना कि कोई थकान में आकर या मजबूरी में आकर, है ना। तो यही आज की वीडियो है आपके लिए, और जितना मुझे समझ था मैंने आपको बताया, और I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी या आप इसी से अपनी लाइफ से रिलेटेड कोई और आपको प्रॉब्लम है या किसी और चीज़ के बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझको बता सकते हैं। और आपका फिर से बहुत बहुत धन्यवाद मेरे चैनल से जुड़ने के लिए। मैं मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में।